मित्रों, एक बार फिर मैं आपको राजमोहनी के दर्शन कराने जा रहा हूँ। आज है 8 नवंबर 2022, दिन मंगलवार, और ये राजमोहनी एक तांत्रिक पौधा है। बरसात के बाद में ये हो जाता है। इसकी लंबाई इस ये इस पेड़ की देखिए, नीचे से लेके ऊपर तक लगभग 8 फीट है। इसका हिंदी नाम शुक्ला घास है और इसको इंग्लिश में कंगारू ग्रास बोलते हैं। इसका बॉटेनिकल नाम मैंने पिछले वीडियो में डाल दिया है, लेकिन अब डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। ये एक बहुत ही अच्छा पौधा है। बरसात के बाद में अधिकतर महाराष्ट्र में देखने को मिलता है। इसका परिचय दे दूं, ये देखिए मित्रों, इस तरह से इसके ये जो धागे लगे हुए हैं काले काले, ये है राजमोहनी। राजमोहनी का पौधा ग्रहण काल में किसी भाई ने, पूना के एक हमारे बिल्डर ने मंगाया। क्या करेंगे मैंने नहीं पूछा उनसे, लेकिन उन्होंने इतनी जानकारी दी कि ये जो पौधा है, नई जो इमारत बनती है तो उसके गेट पे इसको लगाते हैं। मुझे इसके विषय में जानकारी नहीं है, ये उन्होंने बताया। वैसे इसका उपयोग तांत्रिक लोग करते हैं, गलत ढंग से करते हैं, मैं उसका खंडन करता हूँ। मैं बस इतना कहता हूँ कि ये जो राजमोहनी के जो धागे हैं ये ये केवल मित्रता करने के काम आती है। पिता पुत्र में, माँ बेटी में, सास बहू में और मित्रों में, पत पत्नी में भी। तो ये पौधा पहचान ले, ये इसकी लंबाई इस तरह से आठ नौ फीट तक की मिलती है। इस पर ये लगे हुए होते हैं राजमोहनी। तो मैंने इतनी जानकारी दे दी, इसका इंट्रोडक्शन दिया, इसके तांत्रिक प्रयोग बता दिए। अधिकतर तांत्रिक लोग बोलते हैं कि इसका प्रयोग गलत ढंग बताते हैं, मैं उसका खंडन करता हूँ, ऐसा इसका कोई प्रयोग नहीं है। बस केवल मित्रता, किसी का नुकसान करने के लिए इसका उपयोग नहीं किया जा सकता। तो मित्रों, ये एक बार देख लें, ये है राजमोहनी और इसको हिंदी में शुक्ला घास बोलते हैं और इंग्लिश में इसको कंगारू घास बोलते हैं। मित्रों, ये मेरा चैनल आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब करें और अपने मित्रों को शेयर अवश्य करें। इसी के साथ नमस्कार। नेत्रपाल दुर्गादास KUSHWAHA कल्याण।